तो हमने देखा कि किस प्रकार किसी वस्तु की बेलोचदार मांग के अंतर्गत उस वस्तु की कीमत उसके मांग को प्रभावित करती है। अब अगर हम इसकी पांचवी श्रेणी की बात करें तो हम देखते हैं कि पूर्णतया बेलोचदार मांग। पूर्णतया बेलोचदार मांग में क्या होता है कि कीमत में बहुत अधिक परिवर्तन होने पर भी मांग में कोई परिवर्तन नहीं होता। हमने इसके पहले अध्यायों में भी देखा था कि कुछ वस्तुएँ ऐसी होती है जो अति आवश्यक होती हैं या जिसे हम कह सकते हैं कि जीवन रक्षक होती हैं। जैसे हमने देखा कि अनिवार्य आवश्यकता की वस्तुएँ हैं, रोटी, कपड़ा, मकान है, जीवन रक्षक दवाइयाँ हैं, प्रतिष्ठा मूलक वस्तुएँ हैं जिनके बारे में हम पिछले अध्याय में भी अध्ययन कर चुके हैं कि ये वस्तुएँ ऐसी होती है जिनकी कीमत में वृद्धि हो जाने पर भी इनकी मांग में बहुत ज़्यादा परिवर्तन या कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो आइए पूर्णतया बेलोचदार मांग को एक ग्राफ और सारणी द्वारा और अधिक अच्छे से समझें।
पूर्णतया बेलोचदार मांग की दशा में हम देखते हैं कि कीमत में बहुत अधिक परिवर्तन होने पर भी मांग में कोई परिवर्तन नहीं होता है। इस सारणी के आधार पर आप देख रहे हैं कि कीमत लगातार बढ़ रही है, लेकिन मांग प्रति इकाई समान बनी हुई है। यानी कि जब वस्तु की कीमत एक रुपए थी तो उसकी मांग पाँच इकाई की थी, लेकिन जब वस्तु की कीमत बढ़कर दो रुपए हो गई तो भी मांग पाँच इकाई की है। जब वस्तु की कीमत तीन रुपए हो गई तो भी मांग पाँच इकाई की है। जब वस्तु की कीमत बढ़कर चार रुपए हो गई तो भी मांग पाँच इकाई की ही बनी हुई है। इस सारणी को जब हम ग्राफ में प्रदर्शित करेंगे तो हम देखते हैं कि रेखा ओ एक्स पर वस्तु की मांग और रेखा ओ वाई पर वस्तु की कीमत दी हुई है। सारणी के अनुसार जब वस्तु की कीमत एक रुपए थी तो उसकी मांग पाँच रुपए प्रति इकाई की थी। जब वस्तु की कीमत दो रुपए हुई तो वस्तु की मांग पाँच रुपए प्रति इकाई अभी भी बनी हुई है। जब वस्तु की कीमत तीन रुपए हुई तो भी वस्तु की मांग पाँच इकाई की अभी भी बनी हुई है और चार रुपए होने पर भी वस्तु की मांग पाँच इकाई की ही बनी हुई है। तो इस प्रकार हम जब बिंदु ए बी सी को मिला देते हैं तो हम देखते हैं कि हमको एक वक्र डी डी प्राप्त होता है, जो ये बताता है कि इस वस्तु की मांग पूर्णतः बेलोचदार है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार पूर्णतया बेलोचदार मांग के अंतर्गत किसी वस्तु की कीमत उसके मांग को प्रभावित करती है। मांग की आय लोच की अगर हम बात करें तो जैसा कि हमने पहले के अध्यायों में भी देखा कि वस्तु की मांग और उसकी आय में किस तरह का संबंध होता है। हमने देखा कि जैसे जैसे किसी व्यक्ति की आय बढ़ती है, तो साथ-साथ वस्तु की मांग भी बढ़ती जाती है, यानी कि आय और वस्तु की मांग में किसी न किसी तरह का संबंध अवश्य पाया जाता है। अब अगर हम बात मांग के आय लोच की करें तो इसे हम एक आ, सूत्र से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर प्रयोग कर सकते हैं कि मांग की आय लोच बराबर वस्तु की खरीदी गई मात्राओं में अनुपातिक परिवर्तन बटे उपभोक्ता की आय में अनुपातिक परिवर्तन। अब इस पूरे परिवर्तन को और मांग की आय लोच को हम कुछ श्रेणियों में बांटकर इसका अध्ययन करते हैं। देखते हैं कौन-कौन सी है ये श्रेणियां। पहली श्रेणी की अगर हम बात करें तो मांग की आय लोच कभी-कभी इकाई के बराबर होती है, यानी कि इस कंडीशन में क्या होता है कि उपभोक्ता की आय में किसी भी प्रकार की वृद्धि होने पर किसी वस्तु की मांग में कोई परिवर्तन नहीं होता है, दोनों बराबर होती है। आय बढ़ती है तो भी कीमत पर कोई परिवर्तन नहीं होता है, इसलिए हम इसे कहते हैं कि मांग की आय लोच इकाई के बराबर। दूसरी अगर हम श्रेणी की बात करें तो हम देखते हैं कि मांग की आय आय लोच इकाई से अधिक, यानी इसे हम कह सकते हैं कि इकाई से अधिक होना यानी कि उपभोक्ता की आय में परिवर्तन जो होता है वो मांग में होने वाले परिवर्तन से अधिक होता है। आय का परिवर्तन अगर 20% है तो मांग में जो परिवर्तन हो रहा है वो 20 से कम होगा, 10 5 जो भी हो सकता है, लेकिन वो मुख्य उसका बिंदु क्या होगा कि आय में होने वाला जो परिवर्तन है वो मांग में होने वाले परिवर्तन से हमेशा अधिक होगा। तीसरी अगर हम इसकी श्रेणी की बात करें तो हम देखते हैं कि तीसरी श्रेणी है इसकी कि मांग की आय लोच इकाई से कम, यानी कि यहाँ हम कह सकते हैं कि उपभोक्ता की आय में जो परिवर्तन है वो मांग में होने वाले परिवर्तन के अनुपात में कम होगा, जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है कि इकाई से कम। चौथी अगर हम इसकी श्रेणी की बात करें तो ये शून्यात्मक, यानी कि मांग की आय लोच जो है वो शून्यात्मक है, यानी कि उपभोक्ता की आय में जो परिवर्तन होता है उसके अनुपात में उसके द्वारा जो जिस वस्तु की मांग की जा रही है उसमें किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होता है, शून्य होता है। अगली इसकी श्रेणी की बात करें तो हम देखते हैं कि ऋणात्मक, यानी कि उपभोक्ता की आय में जो परिवर्तन होता है उससे जो उसके किसी वस्तु की मांग में परिवर्तन जैसा होना चाहिए वैसा ना हो कि उसके विपरीत होता है। जैसे हमने पढ़ा कि निकृष्ट वस्तुएं होती है जो सामान्यतः क्या होता है कि उपभोक्ता की आय में जब वृद्धि होती है तो वस्तु की मांग में भी वृद्धि होनी चाहिए, होती है। लेकिन निकृष्ट वस्तुओं के संबंध में हमने पहले के अध्यायों में पढ़ा था कि जो नॉन ब्रांडेड चीजें जो होती हैं वो ऐसी होती हैं कि उपभोक्ता की आय जब बढ़ती है तो उपभोक्ता ब्रांडेड चीजों का प्रयोग करना शुरू करता है, ब्रांडेड वस्तुओं को वो यूज में लाता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि पहले जब उसकी आय कम थी तो उस समय वो जिन नॉन ब्रांडेड चीज़ों का प्रयोग कर रहा था, अब वो उनका प्रयोग करना बंद कर देता है। तो ये जो ऋणात्मक वाली स्थिति है, ऋणात्मक वाला संबंध है, वो ज़्यादातर गिफिन यानी जिन्हें हम नॉन ब्रांडेड या निकृष्ट वस्तुएं कहते हैं, उन वस्तुओं के संबंध में लागू होता है। अब अगर हम बात करें मांग की आड़ी लोच की, हमने शुरू से हमने अध्ययन किया कि मांग और वस्तु की कीमत में किस प्रकार का संबंध होता है, वस्तु की मांग और किसी व्यक्ति की आय में किस प्रकार का संबंध होता है। लेकिन ये जो संबंध होते हैं कभी-कभी ये आड़े तिरछे से हो जाते हैं। एक धारणा हमने ये बनाई कि उपभोक्ता की आय में जब वृद्धि होगी तो मांग भी बढ़ेगी, या फिर हमने ये धारणा बना ली कि कीमत में जब वृद्धि होगी तो मांग जो होगी उसकी कम हो जाएगी, या कीमत में जब कमी होगी तो मांग बढ़ जाएगी। लेकिन कई बार मांग का ये जो नियम है ये आड़ा तिरछा सा हो जाता है। ज्यादातर ये जो नियम है ये दो वस्तुओं के संबंध में लागू होता है, स्थानापन्न वस्तुएं और पूरक वस्तुएं। होता क्या है कि किसी वस्तु की मांग बढ़ती है या किसी वस्तु की कीमत बढ़ती है तो उसका प्रभाव सिर्फ उस वस्तु पे ना पड़कर अन्य किसी वस्तु पे पड़ जाता है। उदाहरण के तौर पर चाय और कॉफी एक दूसरे की स्थानापन्न वस्तुएं हैं। कॉफी की कीमत बढ़ती है लेकिन मांग बढ़ जाती है चाय की। क्यों? क्योंकि दोनों से ही समान आवश्यकताओं की यानी लगभग समान आवश्यकता की संतुष्टि होती है। तो अगर कीमत बढ़ी है कॉफी की लेकिन मांग बढ़ी है चाय की, तो बड़ा अटपटा सा हुआ। कॉफी की मांग में परिवर्तन आना चाहिए था लेकिन बढ़ गई चाय की मांग। वैसे ही दूसरे स्थानापन्न वस्तु की हम बात करें तो जैसे हमने पहले के अध्याय में भी देखा था, मिठाई का हमने एग्जाम्पल देखा था कि सभी प्रकार की मिठाइयों से समान तरह की इच्छा की पूर्ति हो रही है, तो महँगी मिठाइयों को हम छोड़ के सस्ती मिठाई भी खा सकते हैं। तो महँगी हो रही है दूसरी मिठाई लेकिन मांग बढ़ रही है किसी अन्य मिठाई की, तो लगभग कुछ आड़ा तिरछा सा रहता है। वैसे ही बात यहाँ पर हम करते हैं पूरक वस्तुओं की, जैसे पेट्रोल और कार एक दूसरे के पूरक हैं, दोनों में से अगर एक नहीं है तो जो अगला है, कार अगर है हमारे पास पेट्रोल नहीं है तो कार किसी काम की नहीं है, सिर्फ पेट्रोल है कार नहीं है तो पेट्रोल भी किसी काम का नहीं है। तो यहाँ पर क्या होता है कि पेट्रोल की कीमत अगर बढ़ती है तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कार की मांग में परिवर्तन आता है। तो यहाँ पर कुछ अटपटा सा इनका संबंध होता है, कीमत किसी अन्य वस्तु की बढ़ रही है और प्रभाव जो है वो किसी अन्य वस्तु की मांग पर पड़ रहा है, इसलिए इसे हम कहते हैं मांग की आड़ी लोच। मांग की आड़ी लोच सामान्यतः हम एक फॉर्मूले के आधार पर कैलकुलेट करते हैं, जिसे हम एक एग्जाम्पल के आधार पर कह सकते हैं कि x वस्तु की मांग में अनुपातिक परिवर्तन बटे y वस्तु की मांग में अनुपातिक परिवर्तन।
अब हम देखते हैं कि मांग के लोच की माप किस तरह की जाती है। मांग के लोच की माप की अगर हम बात करें तो इसकी कुछ विधियाँ होती हैं, जिसमें पहली विधि है कुल व्यय विधि। कुल व्यय विधि मार्शल द्वारा प्रतिपादित एक विधि है, जिसके अंतर्गत हम देखते हैं कि किस प्रकार किसी वस्तु की कीमत के परिवर्तन से पहले कोई उपभोक्ता कितना व्यय करता था और अब जब उस वस्तु की कीमत में परिवर्तन हो गया, यानी कि वो कीमत बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है, तो इस कंडीशन में कीमत में परिवर्तन के बाद की दशा में वो उपभोक्ता अब कितना व्यय कर रहा है, यानी कि कीमत में परिवर्तन के साथ-साथ उपभोक्ता के व्यय में क्या परिवर्तन आता है, इसकी, इसका अनुमान हम लगाते हैं इस विधि के अंतर्गत। अब ये जो कुल व्यय विधि है इसमें भी तीन प्रकार के संबंध हो सकते हैं। पहला संबंध ये हो सकता है कि मांग की कीमत लोच इकाई से अधिक। अगर मांग की कीमत लोच इकाई से अधिक होती है तो क्या स्थिति रहती है? यहाँ पर हम देखते हैं कि जब मांग की कीमत लोच इकाई से अधिक होती है तो उस दशा में क्या होता है कि वस्तु की कीमत में कमी आने पर उपभोक्ता के व्यय में वृद्धि होती है। दूसरा, वस्तु की कीमत में वृद्धि होने पर उपभोक्ता के व्यय में कमी होती है। यानी कि हम कह सकते हैं कि मांग की कीमत लोच इकाई से अधिक है तो कीमत और व्यय में विपरीत संबंध बनता है। इस पूरे विधि को हम एक टेबल और ग्राफ के द्वारा और अच्छे से समझेंगे।
उपरोक्त तालिका से स्पष्ट है कि जब वस्तु की कीमत पाँच रुपए प्रति इकाई थी तो मांगी गई मात्रा सौ इकाई थी और इस पर कुल व्यय पाँच सौ रुपए किया गया था। दूसरी दशा में जब वस्तु की कीमत दो रुपए प्रति इकाई हो गई तो मांगी गई मात्रा तीन सौ इकाई हो गई और इस पर कुल व्यय छह सौ रुपए किया गया। इस तालिका में हमने देखा कि किस प्रकार किसी वस्तु की कीमत में कमी आने पर कुल व्यय पाँच सौ रुपए से बढ़कर छह सौ रुपए हो गया, यानी कि मांग की कीमत लोच इकाई से अधिक है। अब अगर हम इसे ग्राफ द्वारा प्रदर्शित करें तो हम देखेंगे कि रेखा OX पर हमने वस्तु की मात्रा और रेखा OY पर हमने वस्तु की कीमत को प्रदर्शित किया है और रेखा DD के द्वारा हम मांग रेखा को प्रदर्शित करेंगे। हम यहाँ पर देखते हैं कि जब वस्तु की कीमत पाँच रुपए प्रति इकाई थी तो उसकी मांगी गई मात्रा सौ इकाई थी और जब वस्तु की कीमत घटकर दो रुपए प्रति इकाई हो गई तो मांगी गई मात्रा तीन सौ इकाई हो गई।
इस प्रकार हम यह देख सकते हैं कि वस्तु की कीमत में कमी आने पर मांगी गई मात्रा बढ़ती है और कुल व्यय में भी वृद्धि होती है। इस रेखा चित्र के आधार पर हम देख रहे हैं कि जब वस्तु की कीमत OP के बराबर है तो वस्तु की कुल मांग OQ है, यानी कि वस्तु पर कुल व्यय कितना किया गया है, OP into OQ। OP यानी कि पांच रुपए और OQ यानी कि सौ इकाई, यानी कुल मिलाकर OPRQ यानी पांच सौ रुपए व्यय किया गया है, जो इस क्षेत्रफल के बराबर है। लेकिन जब वस्तु की कीमत घटकर दो रुपए यानी कि OP1 हो जाती है तो यहाँ पर मांग बढ़कर OQ1 हो गई, यानी कि जब वस्तु की कीमत दो रुपए हो गई तो इसकी मांग हो गई तीन सौ यूनिट की। अगर हम इससे कुल व्यय निकालें तो हम देखते हैं कि OP1 जो कि दो है, दो रुपए है, इंटू OQ1 तीन सौ यूनिट है, ये हो जाएगा OP1 R1 Q1 यानी कि दो गुणित तीन सौ बराबर छह सौ रुपए उसका कुल व्यय होगा। रेखा चित्र से ये भी स्पष्ट हो जा रहा है कि दोनों ही आयात OPRQ और OP1 R1 Q1 में OP1 और NQ दोनों ही सम्मिलित हैं। यानी ये भी स्पष्ट होता है कि PP1 RN का क्षेत्रफल NQ R1 Q1 के क्षेत्रफल से कम है। यानी हम यहाँ पर कह सकते हैं कि कीमत में होने वाली कमी की तुलना में व्यय में जो वृद्धि हो रही है वो अधिक है।
यहाँ डी डी वक्र जो बिंदु आर और आर वन को लेते हुए बनाया गया है, ये प्रदर्शित करता है कि मांग की कीमत लोच इकाई से अधिक है।
तो हमने देखा कि किस प्रकार मांग की कीमत लोच जब इकाई से अधिक हो जाती है तो कीमत का उपभोक्ता द्वारा किए गए व्यय पर क्या प्रभाव पड़ता है। अब आइए देखते हैं इसका, दू, इसकी दूसरी विधि यानी कि इसका दूसरा संबंध, जिसके अंतर्गत हम देखते हैं कि मांग की कीमत लोच इकाई के बराबर कब होती है यह दशा, कब होती है मांग की कीमत लोच इकाई के बराबर, जब कीमत में परिवर्तन होने पर भी व्यय में कोई परिवर्तन नहीं होता। यानी कि वस्तु की कीमत में तो परिवर्तन हुआ है, लेकिन उपभोक्ता के व्यय में पहले और अभी में कोई परिवर्तन नहीं हुआ।
पहले वो जितना रुपया व्यय करता था अभी भी उतना ही रुपया व्यय करता है। अब डिपेंड करता है कि वो उतने पैसे से पहले जितनी ही सामग्री खरीद पा रहा है या उससे कम या ज़्यादा। इसको अधिक अच्छे से समझाने के लिए मार्शल ने एक परिभाषा दी है। मार्शल के अनुसार जब किसी वस्तु की कीमत पर की गई मांग की मात्रा को उसकी कीमत से गुणा करने पर गुणनफल सदा समान रहता है, तब मांग की कीमत लोच इकाई के बराबर होती है। इस पूरे संबंध को और अधिक अच्छे से समझने के लिए आइए एक टेबल और ग्राफ का प्रयोग करते हैं।
इस तालिका में हम देखते हैं कि जब वस्तु की कीमत पाँच रुपए प्रति इकाई थी तो उसकी मांगी गई मात्रा सौ इकाई और उस पर कुल व्यय पाँच सौ रुपये किया गया। दूसरी दशा में जब वस्तु की कीमत दो रुपए प्रति इकाई हो गई तो वस्तु की मांगी गई मात्रा 250 इकाई हो गई, लेकिन उस दशा में भी कुल व्यय पाँच सौ रुपए ही रहा। इसे अगर हम ग्राफ के रूप में प्रदर्शित करें तो हम देखेंगे कि रेखा ओ एक्स पर हमने वस्तु की मांग की गई मात्रा को लिया है और रेखा ओ वाई पर हमने वस्तु की कीमत को ली है। यहाँ हम देखते हैं कि जब वस्तु की कीमत पाँच रुपए प्रति इकाई है, जिसे हम P बिंदु से प्रदर्शित करते हैं, इस कंडीशन में वस्तु की मांगी गई मात्रा 100 इकाई है, जिसे हम Q बिंदु से यहाँ प्रदर्शित कर रहे हैं। जब वस्तु की कीमत दो रुपए प्रति इकाई हो गई, यानी जिसे हम P1 बिंदु से प्रदर्शित कर रहे हैं, तो उस कंडीशन में मांगी गई मात्रा 250 इकाई की हो गई, जिसे हम Q1 बिंदु से प्रदर्शित कर रहे हैं। इस प्रकार हमको दो बिंदु R और R1 प्राप्त होता है, जिसके आधार पर हम DD वक्र का निर्माण करेंगे। यहाँ हमने देखा कि जब वस्तु की कीमत प्रति इकाई OP यानी कि पांच रुपए है, तब वस्तु की मांग OQ यानी कि सौ रुपए है। अब इस कंडीशन में अगर हम वस्तु पर उपभोक्ता का कुल व्यय निकालें तो OP into O Q equal to O P R Q, या हम कह सकते हैं कि five into hundred equal to five hundred क्षेत्रफल के बराबर है। लेकिन जब वस्तु की कीमत घटकर ओ पी वन यानी दो रुपया हो जाती है तो वस्तु की मांग बढ़कर ओ क्यू वन यानी कि दो सौ पचास रुपए हो जाती है। अब अगर हम इस कंडीशन में कुल व्यय कैलकुलेट करें तो हम देखेंगे कि O P one into O Q या two into two fifty equal to five hundred, यानी कि अगर हम क्षेत्रफल की बात करें तो O P one R one R Q हो जाता है।
दोनों ही दशाओं में हम देख रहे हैं कि वस्तु की कीमत में कमी होने पर मांग में वृद्धि हुई है, लेकिन फिर भी दोनों ही कंडीशन में व्यय जो है वो पाँच सौ रुपये ही है, यानी कि कोई प्रभाव उस पर नहीं पड़ा है, या हम कह सकते हैं कि कीमत में कमी का उसके व्यय पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा, यानी वस्तु की मांग की कीमत लोच इकाई के बराबर है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार मांग की कीमत लोच इकाई के बराबर होती है और इस अवस्था में कीमत और मांग में किस तरह का संबंध दिखाई देता है। तीसरे अगर हम इसके संबंध की बात करें तो हम देखते हैं कि मांग की कीमत लोच इकाई से कम, ये अवस्था कब आती है? मांग की कीमत लोच इकाई से कम ये तब आती है जब वस्तु की कीमत में कमी से कुल व्यय में भी कमी हो जाती है या किसी वस्तु की कीमत में वृद्धि से कुल व्यय में भी वृद्धि हो जाती है। इस दशा में जब कि वस्तु की कीमत बढ़ती है तो किसी वस्तु की मांग भी बढ़ जाती है, जब वस्तु की कीमत घटती है तो किसी वस्तु की मांग भी घट जाती है। इस पूरी अवस्था को और अधिक अच्छे से समझने के लिए आइए हम एक टेबल और ग्राफ का प्रयोग करते हैं।
इस सारणी से स्पष्ट है कि वस्तु की कीमत जब पाँच रुपए प्रति इकाई थी तो मांगी गई मात्रा सौ इकाई थी और इस पर कुल व्यय पाँच सौ रुपये किया गया। दूसरी दशा में जब वस्तु की कीमत दो रुपए प्रति इकाई हो गई तो मांगी गई मात्रा दो सौ हो गई और इस पर कुल व्यय चार सौ रुपये किया गया। इस पूरी तालिका से ये तो स्पष्ट है कि वस्तु की प्रति इकाई कीमत पाँच से घटकर जब दो रुपए होती है तो कुल व्यय भी पाँच सौ से घटकर चार सौ रुपये हो जाता है। इसे जब हम ग्राफ के द्वारा प्रदर्शित करेंगे तो हम देखेंगे कि रेखा ओ एक्स पर वस्तु की मांगी गई मात्रा दी हुई है और रेखा ओ वाई पर उपभोग की कीमत दी हुई है। यहाँ हम देखते हैं कि जब वस्तु की कीमत पाँच रुपए प्रति इकाई थी, जहाँ हमें बिंदु P प्राप्त होता है, तो इस कंडीशन में वस्तु की मांगी गई मात्रा 100 यूनिट थी, जहाँ हमें बिंदु Q प्राप्त होता है। उसी प्रकार जब वस्तु की कीमत दो रुपए प्रति इकाई यानी P1 बिंदु पर दो रुपए प्रति इकाई हो गई तो उसकी मांगी गई मात्रा बढ़कर 200 यूनिट हो गई, Q1 बिंदु पर 200 यूनिट हो गई।
यहाँ पर हमें दो बिंदु आर और R1 मिलते हैं, जिससे हम डी डी वक्र का निर्माण करते हैं, जो हमें ये बताती है कि मांग की कीमत लोच इकाई से कम है। इस पूरे रेखा चित्र को अगर हम स्पष्ट करना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि जब वस्तु की कीमत प्रति इकाई OP यानी कि पांच रुपए है, तब वस्तु की मांग OQ यानी कि सौ रुपए है। अगर हम कुल व्यय की बात करें तो O P into O Q यानी five into hundred equal to five hundred या O P R Q क्षेत्रफल के बराबर है। लेकिन जब वस्तु की कीमत घटकर ओ पी वन हो जाती है यानी दो रुपए हो जाती है, तो मांग बढ़कर ओ क्यू वन यानी कि दो सौ रुपए हो जाती है। यहाँ अगर हम कुल व्यय कैलकुलेट करें तो हम देखते हैं कि ओ पी वन यानी दो रुपए इंटू ओ क्यू वन यानी दो सौ रुपए, इसकी अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि ये चार सौ रुपए हो जाता है, यानी कुल व्यय यहाँ पर चार सौ रुपए हो जाता है। इस पूरे रेखा चित्र से ये भी स्पष्ट है कि दोनों ही आयातों ओ पी आर क्यू एवं O P one R one Q one में O P one N Q सम्मिलित है। शेष जो क्षेत्रफल P P one R N एवं N R one Q Q one, अगर इसकी तुलना करें तो हमें ज्ञात होता है कि P R P one N इसका क्षेत्रफल N Q R one Q one के क्षेत्रफल से अधिक है। इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि कीमत में कमी होने से कुल व्यय में कमी हो गई, यानी कि मांग की कीमत लोच इकाई से कम है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार मांग की कीमत लोच जब इकाई से कम हो जाती है तो किसी वस्तु की कीमत का उसके मांग पर कैसा प्रभाव पड़ता है। अब हम मांग की आय लोच को मापने की दूसरी विधि यानी कि प्रतिशत अथवा अनुपातिक विधि को देखेंगे। प्रतिशत अथवा अनुपातिक विधि का प्रतिपादन प्रोफेसर फ्लक्स ने किया था। इसके अनुसार मांग की आय लोच ज्ञात करने के लिए एक सूत्र का प्रयोग किया जाता है। मांग की लोच बराबर मांग में अनुपातिक परिवर्तन या प्रतिशत परिवर्तन बटे कीमत में अनुपातिक या प्रतिशत परिवर्तन। इसके अंतर्गत जब हम मांग के आय लोच की गणना करते हैं तो इसमें भी हम तीन श्रेणियों के अंतर्गत करते हैं, जिसमें पहली श्रेणी है मांग की कीमत लोच इकाई से अधिक। जैसे कि यहाँ पर इस नाम से इसके स्पष्ट है कि मांग की जो कीमत लोच है वो इकाई से अधिक होगी, यानी इसमें कीमत का और मांग का क्या प्रभाव पड़ता है? कीमत में अनुपातिक परिवर्तन मांग में हुए परिवर्तन से अधिक होता है, यानी कि कीमत बढ़ी या घटी जिस अनुपात में या जिस प्रतिशत में, उससे कम अनुपात में आय बढ़ी या घटी है। जैसे कि एक उदाहरण से हम देख सकते हैं कि किसी वस्तु की कीमत में 10% की वृद्धि हुई है, लेकिन उस वस्तु की मांग में 20% की वृद्धि हुई है। तो यहाँ पर हम एक फॉर्मूला लगा सकते हैं कि मांग की लोच बराबर मांग में अनुपातिक परिवर्तन बटे कीमत में अनुपातिक परिवर्तन। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मांग में जो परिवर्तन हुआ है वो 20% हुआ है और कीमत में जो परिवर्तन हुआ है वो 10% हुआ है। तो हम 20% बटे 10% इसको कैलकुलेट करेंगे तो दो जो हमारा आंसर आएगा वो बताता है कि यहाँ पर जो मांग की लोच है वो इकाई से अधिक है। दूसरी इसका, इसकी जो श्रेणी है उसे हम कह सकते हैं कि मांग की कीमत लोच इकाई के बराबर। नाम से ही स्पष्ट है कि मांग की जो लोच है वो इकाई के बराबर आएगी, यानी कि हम कह सकते हैं कि कीमत में प्रतिशत या अनुपातिक परिवर्तन उतना ही है जितना कि मांग में प्रतिशत या अनुपातिक परिवर्तन है, यानी कीमत और मांग दोनों का जो परिवर्तन है वो इक्वल है, बराबर है। यहाँ पर भी हम इसी फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे कि मांग में अनुपातिक परिवर्तन बटे कीमत में होने वाला अनुपातिक परिवर्तन। एक उदाहरण से हम इसको देखते हैं कि अगर मान लीजिए कि वस्तु की कीमत में 20% का परिवर्तन हुआ है, ये परिवर्तन कमी या वृद्धि कुछ भी हो सकता है, तो वस्तु की मांग में भी 20% का ही परिवर्तन हुआ है। अब अगर हम इसको फॉर्मूले में रखते हैं तो हम देखते हैं कि आ, मांग की कीमत लोच बराबर 20% बटे 20%, यानी कि हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो एक आता है, जिसे हम ये मानेंगे कि ये इकाई के बराबर लोच है। वैसे ही तीसरा, तीसरी जो इसकी श्रेणी है मांग की कीमत लोच इकाई से कम। कब होती है मांग की कीमत लोच इकाई के बराबर? जब कीमत में प्रतिशत अनुपातिक परिवर्तन की तुलना में मांग में जो प्रतिशत अनुपातिक परिवर्तन है वो कम होता है। नाम से ही स्पष्ट हो जा रहा है कि कीमत की तुलना में मांग में कम परिवर्तन होना। एक उदाहरण के तौर पे हम कह सकते हैं कि मान लीजिए किसी वस्तु की कीमत में 20% परिवर्तन हुआ, लेकिन उस वस्तु की मांग में केवल 10% का परिवर्तन हुआ, यानी कि कीमत से कम हुआ। अब जब हम इसको एक फॉर्मूले में, इस फॉर्मूले में जब हम इसको रखेंगे तो हम देखते हैं कि आ, मांग की कीमत लोच बराबर 10% बटे 20%। अब जब हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो हम देखते हैं कि 0.5 इसको हम मान लेंगे कि इकाई से कम मांग की लोच यहाँ पर है।